आस्मान में उड़ती दुस्मन की मौत बाइस साल लंबा इंतिजार था वो आखिरकार खत्म हो गया है भारतिये वाइव सेना और इंडियन आर्मी के बेड़े में लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर शामिल हो गई हैं आखिर इन लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर का इंडियन आर्मी और वाइव सेना के बेड़े में शामिल होने का महट तो कितना बड़ा है ये आप थोड़ी देर में विस्तार से समझ सकेंगे जब हम आपको एक-एक करके पूरी जानकारे इन लाइट कॉमबैट हेलिकॉप्टर के बारे में देंगे यकीन मानिये 1999 में अगर भारत के पास लाइट कॉमबैट हेलिकॉप्टर होते तो 1999 की जंग भारत के लिए बेहद ही आसान हो जाती उस वक्त इन विमानों की जो कमी है इन लड़ाकू हेलिकॉप्टर की जो कमी है वो भारतिय सेना को महसूस हुई थी और उसके बाद शुरू हुआ था इन लाइट कॉमबैट हेलिकॉप्टर को बनाने का काम 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच में करगिल का युद्ध चल रहा था पाकिस्तान की सेना सुनियोजित तरीके से उपर पहाड़ी पर बैठी हुई थी भारतिय सेना निचे थी और उपर से पाकिस्तान के लिए भारतिय सेनिकों को निशाना बनाना बेहद आसान था उस वक्त भारतिय सेना के पास light combat helicopter नहीं थे अगर उस वक्त भारतिय सेना के पास ये light combat helicopters होते तो फिर जो उची पहाड़ी पर पाकिस्तानी सेना के बंकर थे उन्हें भारत आसानी से निस्तनाबूत कर सकता था लिहाजा इस पर काम करना उसके बाद शुरू हुआ और धीरे धीरे इनका निर्मान का जो प्रोसीजर है ट्रायल्स हैं वो एक के बाद एक पहले फेस का ट्रायल उसके बाद दूसरे model का ट्रायल तीसरे model का ट्रायल चौथे model का ट्रायल जो ट्रायल है वो पूरा हुआ उसके बाद लाइसेंस मिला और आखिरकार अब भारतिया वायुसेना और इंडियन मिलिटरी के बेड़े में जो लाइट कॉमबैट हेलिकॉप्टर यानि की LCH है वो शामिल हो गए हैं अब आप अगर मौसम की बात करें तो सियाचिन की सर्द हवाओं से भला कौन वाकिप नह जहां पर गलेशियर हादसों में जवानों की मौत के मामले जवानों की शहादत के मामले एक के बाद एक लगातार सामने आते रहते हैं जहां मौसम इतना खतरनाक होता है कि दुस्मन के हमले से ज़ादा जवानों की जो शहादत होती है वो मौसम की मार की वजह से होती है उन या फिर पाकिस्तान वहाँ पर पंगा लेने की कोशिश करें। वहाँ पर भारत का पलड़ा इन Light Combat Helicopters की वजह से भारी रहेगा। इसके अलावा बात जोतपूर की करें, बात राजस्तान की करें। जोतपूर के लिए क्यों खास है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन रेगिस्तान की जो तपती रेथ है, उससे भला कौन वाकिप नहीं होगा। वहाँ पर भी Light Combat Helicopters उनका ट्रायल सफल रहा है। यानि कि वहाँ की गरम हवाओं में भी Light Combat Helicopters भारी पढ़ते हुए नजर आये हैं। यानि कि मौसम चाहे बेहद सर्द हो, चाहे माइनस पचास डिगरी टेंपरेचर हो, चाहे पचास डिगरी टेंपरेचर हो, दोनों ही मौसम में Light Combat Helicopter दुश्मन पर भारी पढ़ता हुआ नजर आता है। भले ही नाम Light क्यों न हो, लेकिन इसका जो weight है, weight जिम्मेदारी के हिसाब से, weight भारत की उमीदों के हिसाब से वो बहुत भारी है। इसलिए रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने भी इस मौके पर कहा, कि ये भारत की स्वदेशी उडान है, क्योंकि सबसे खास बात ये है, कि ये स्वदेश में बनाया गया है आत्म निरबर, भारत की पहचान को दुनिया के सामने रखता हुआ नजर आ रहा है, और इससे भारत की तरच पर लाइट कॉंबेट हेलिकॉप्टर का निर्मान किया जा रहा है, तो उस वक्द भारतिय सेना ने ऐसे विमानों की खरीद को भी कम कर दिया था, यानि कि भारत अब आत्म निरबर बनता हुआ नजर आ रहा है, और इस आत्म निरबर भारत में अगर रक्षा शेत की बात करें, तो भारत की उमीदों को वक्त के साथ में पंक लगते हुए भी नजर आ रहे हैं, और जिस तरह से आज भारतिया वायुसेना के बेडे में LCH शामिल हुए हैं, ऐसे में पडूसियों की, उन पडूसियों की, जो भारत के दुश्मन देश हैं, जो दुश्मनी जिन देशों ने मोल ले रखी है, बात चीन की करें, या फिर पाकिस्तान की करें, तो उन देशों की नींद जरूर हराम हो गई होगी, खास बात, यहां पर ये भी है, कि जो LCH हेलिकॉप्टर्स हैं, ये जो हैवी विकल्स होते हैं, उनकी तुलना में इनको निशाना बनान बेहद ही मुश्किल होता है, यानि कि ये दुश्मन के रडार पर आशानी से नहीं आते हैं, जबकि हैवी विकल्स दुश्मन के रडार पर आशानी से आज सकते हैं, इसके लावा जो दुश्मन का एर डिफेंस होता है, उसको भी ये आशानी से निस्तनाबूत कर सकता है, चलिए आपको एक-एक करके ग्राफिक्स के जरिये पूरी जानकारी LCH के बारे में दे देते हैं. तो स्वदेशि डिजाइन और एडवांस तकनीच से लेस LCH भारत की ताकत को बढ़ते हुए नजर आ रही हैं. भारत की ताकत बढ़ती भी नजर आ रही है और तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं ये तस्वीरे जोत्पूर की जब रक्षामंत्री राजनात सिंग वहाँ पर मौजूद थे किसी भी मौसम में उडान भरने में LCS प्रक्षम है यानिकी परसितिया कैसी भी हो कितनी भी व गुसपैट करता है ड्रोन के जरिये हदियारों की खेब बेजी जाती है तो ऐसे में LCS बेहद एहम हो जाता है आसमान से आसानी से इन हेलिकॉप्टर्स पर निगरानी रखी जा सकती है गुसपैट की कोश्तों को आसानी से नाकाम किया जा सकता है फॉरवर्ड जाता है तो उसे मुहतोर जवाब देना थर्मल विजन लेजर रेंज फाइंडर से लेस है यानि कि रात के जो ऑपरेशन से उन में थर्मल विजन से या लेजर रेंज फाइंडर से आसानी से मदद मिलती है भी नजर आएगी रात के ऑपरेशन जो मैं बात कह रहा था वो कर भारत हासिल कर रखी है और 16,400 फिट की उचाई पर भी आसानी से उडान भर सकते हैं, हेलिकॉप्टर पर गोलियों का असर नहीं होता है, कॉक्पिट ग्लास जो है वो इसको कहने कहीं एक तरह से ब्लेट प्रूफ करता है, स्वदेशी डिजाइन और एडवांस तकनीक से ये तरह से लेश नजर आ रहे हैं, अब इसके कुछ आंकडों पर भी नजर डाल लेते हैं, भारत की स्वदेशी उडान की बात करें, तो LCH कोई लंबाई 51.100 फिट है, जबकि उचाई 15.5 फिट है, इसके अलावा अगर बात करें, तो इसका अगर लोडेड वजन की बात करें, लोडेड वजन यानि कि जब इसमें हतियार एक बार इसमें लोड हो जाएंगे, तो उसके बाद अगर जो इसका जो लोडेड वजन है, वो 5800 किलोग्राम हो जाता है, और 700 किलोग्राम तक के हतियार इसमें लोड किये जा सकते हैं, तो आप खुद बखुद अंदाजा लग प्रति घंटा LCH की है यानि की light combat helicopters की है और ये जो खासियत हैं वो इसे और helicopter से बेहर्द खास बनाते हैं HL ने इसका विकास किया है इसको विक्सित किया है इसके अलावा इसमें दो pallet भी बैठ सकते हैं तो एक एक करके हम आपको खूबियां बता रहे हैं कि LCH की खासित क्या है इसके खूबियां क्या है कहीं न कहीं हिंद की तागत अब LCH के शामिल होने के बाद बढ़ गई है LCH उड़ान भरेगा और दुश्मन के मन में दर बैठना लाजमी है Cabinet Committee on Security जो प्रधानमंति जिसके अध्यक्षता करते हैं उसने 15 LCH खरीदने की अनुमती दी थी आपको बता दें जब इसको खरीदने को लेकर के बात हुई थी 3887 करोड रुपए की लागत से LCH खरीदे जाएंगे जो एक्ष्यल इनका निर्मान कर रही है इसके अलावा मार्च 2022 में 377 करोड रुपए इसको लिए ज़ारी भी कर दिये गए थे और 15 हेलिकॉप्टर में इसे 10 वायसेना की जबकि 15 भारतिया सेना को मिलेंगे यानि कि भा हेलिकॉप्टर के शौमिल होने के बाद कहीं न कहीं दुश्मनों का थर्थर का अपना लाजमी है यानि कि दुश्मनों की नीन जरूर उट गई होगी कि LCH काम क्या करेगा यहां पर यह समझना बहुत जरूरी है कॉमबेट सर्च एंड रेस्क्यू यानि कि अगर युद्ध का माहौल है वहां पर युद्ध का परिस्तियां पैदा हो गई हैं तो ऐसे में जो भारतियों जवान हैं उनको रेस्क्यू करने में मददगार साबि जार्द वहां पर सर्च में मदद मिलेगी और इसके अलावा अगर वहां पर गुस्पैट की कोशिश गुस्मन की और से की जाती है तो उसका भी मुहतोर जवाब कहीं ने कहीं LCH देगा उमीदें LCH से बहुत ज्यादा हैं गुस्पैट को रोखना जिस तरह से मैंने आपको काम किया जा रहा था पाकिस्तान के जरीए लगातार हत्यारों की खेप बेजने का काम किया जा रहा था और उन हत्यारों को कई बार पंजाब के कई जिलों में भी देखा गया था और कई बार बेसित की और से वारिंग करने के बाद वो ड्रोन अपनी सीमा में भाग जाते थ जिसके बाद वहां पर operation करना भारत के लिए आसान नहीं होता है क्योंकि international borders का वहां पर मामला आ जाता है LCH advance में यानि कि पहले ही alert कर देगा उसके लावा ड्रोन को भी आसानी से मार गिराएगा यानि कि दुश्मन देशों की जो नापाक साजिसें भारत के खिलाफ चल रही हैं उनका दुश्मन देशों को मुहतोर जवाब मिलेगा हर आतंकी गतिविदी पर कड़ा प्रहार होगा जो हतियार इसमें मौजूद हैं उन हतियारों के बारे में भी बता देते हैं वो हतियार जो LCH की मारक शमता को बढ़ाने का काम करेंगे एक एक करके बारीके से उन हतियारों के बारे में भी आपको बता देते हैं कॉक्पिट के नीचे M621 कैनन यानि कि आपको अगला हिसा नजर आ रहा होगा तस्वीर में उसके नीचे आपको छोटी सी एक तोप लगी वी नजर आ रही होगी ये कॉक्पिट के नीचे M621 कैनन है 20 mm आटोमेटिक ये कैनन है यानि कि तेजी से गोलिया ये बरसाती है इसका अलाबा आपको बता दें कि इसका निर्मान फ्रांसिसी कंपनी नेक्स्टर ने किया है यानि कि M621 को नेक्स्टर ने बनाया है जो एक फ्रांसिसी कंपनी है और अगर गोलियों की बात करें तो हर मिनट 800 गोलियां फायर होती है 750 से 800 गोलियां कॉक्पिट के नीचे M621 कैनन से फायर की जाती है यानि कि दुश्मन का बचना बेहद मुश्किल हो जाएगा हत्यार ऐसे हैं और इससे मिसाइल को भी छोड़ा जा सकता है इसके लावा अगर विंग्स के नीचे आप नज़र डालेंगे तो लेजर गाइडेड रॉकेट वहाँ पर है जिसकी रेंज एक दश्मलव पांच से आट किलो मीटर तक है हवाई और जमीनी हमले करने में ये सक्षम है लेजर गाइडेड रॉकेट उसके नीचे हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल भी इसमें लैस की जा सकेगी क्लस्टर बम, अंगाइडेड बम और ग्रेंडेड लांचर भी लगाए जा सकते हैं तीन तरह की बम यानि की लगाए जा सकते हैं और भविस्य में धुरवास्तर मिसाइल को लगाने की भी तयारी इसमें की जा रही है यानि कि अब धीरे धीरे इसको अपग्रेड भी किया जाता रहेगा और जैसे जैसे ये LCH अपग्रेड होंगे वैसे वैसे दुश्मन के लिए इनसे पार पाना मुश्किल होता जाएगा यानि कि इनका सामना करना बेहद मुश्किल होता हुआ नजर आएगा तो एक एक करके हम आपको जानकारी दे रहे हैं कि आखिर क्यों ये इतने खतरनाक हो जाते हैं और आखिर क्यों इनकी एहमियत ज्यादा हो जाती है अब भारत को जरूरत क्यों महसूस हुई ये यहां पर समझना बहुत जरूरी है 1999 में कारगिल युद के दोरान इनकी जरूरत महसूस हुई थी, इनकी कमी महसूस हुई थी क्योंकि पाकिस्तान की सेना उची पहाड़ियों पर बैठी हुई थी, जिस तरह से मैंने पहले भी आपको बताया, अधिक उचाई पर हमला करने वाले हेलिकॉप्टर की उस वक्त भा आपकिस्तान के उन सैनिकों को भी आसानी से टार्गिट किया जा सकता था, जो भारतिय सेना के जवानों को निशाना बना रहे थे, इसके लावा, 22 साल की लंबी कहानी से भी आपको रूबरू करवा देते हैं, 1999 के बाद जब जब जरूरत महसूस हुई, तो 22 साल की लंबी क कहानी किस तरह से चली किन-किन पड़ावों से एरफूर्स उकर के गुज्री कौन-कौन से ट्रायल्स हुए वो आपको बता देते हैं 2004 की बात है जब सेना ने ये पहली बार बताया था कि यूडिलिटी हेलिकॉप्टर धुरूव के फ्रेम पर हलका लडाकू हेलिकॉप्टर बनाने पर काम किया जो रहा है साल 2004 की ये बात है जिना ने पहली बार इसका जुक्र किया था उसके बाद 2006 में एच्छेल ने हलका लड़ा को विमान बनाने की घोशना कर दी थी 2006 में केंद्र ने सीमित कर दी थी विदेश से हेलिकॉप्टर की खरीद उन हेलिकॉप्टर की जो LCH की तर्च पर विदेश से भारत इंपोर्ट करता था 2006 में उन पर रोक लगा दी गई थी पूरी तरह से रोक नहीं लगाई गई थी लेकिन सीमित उनकी खरीद को कर दिया गया था फिर 2008 में LCH के मॉडल की सफल उडान देखने को मिली थी यानि कि टेस्टिंग का दौर दौर शुरू हो चुका था और तीसरी टेस्ट फ्लाइट भी इस दौरान सक्सेस रही थी फिर ट्राइल्स का दौर शुरू हुआ था सेना की उमीद के मुताबिक 2008 तक ऐसे हलिकॉप्टर तयार हो चुके थे लेकिन ट्राइल के फेस से गुजरना बाकी था 2011 में फ्लाइट जितल चुरू किया गया ट्राइल में 2012 में यह पर्खा गया कि फ्लाइट परफोर्मेंस बाहर शमता और पंक में किसी तरह की गड़बड़ी तो नहीं है 2014 तक दोनों मॉडल से हल्के तीसरे मॉड़ल का ट्राइल भी शुरू हो चुका था 2014 की यह बात है 2014 में हलके जो तीसर ने तब चौथे मॉडल के लिए 2014 में 126 करोड का बजट स्विक्रित कर दिया था 126 करोड का बजट चौथे मॉडल के लिए दे दिया गया था 2015 से असली कहानी शुरू होती है लेह के ठंडे मौसम में HCL का, माफ कीजेगा LCH का ट्रायल सुरू होता है 2015 में 4.1 किलोमीटर एल्टिटूड और माइनस 18 डिगरी में पहले ट्रायल हुआ था माइनस 18 डिगरी में टेंप्रेचर कितना खतरनाक रहा होगा आप अंदाजा लगा सकते हैं 2015 में इंजन जो है उसको स्टार्ट करने से लेकर बैटरी शम्ता समेच सवे ट्रायल में यह खरा उतरा था सियाचीन में उसके बाद 2015 में 13,600 से 15,800 फिट की उचाई तक ट्रायल किया गया था इतनी उचाई पर जब ट्रायल हुआ तो ऐसे में इसका सक्सिस होना बहत जरूरी था और सियाचीन ट्रायल में बड़ी काम्यावी भी 2015 में LCH को मिल चुकी थी फिर सियाचीन के बरफिले पहाडों के बाद 2015 में रेगिस्तान में परखने के लिए इसे जोधपूर लाया गया था जोधपूर में इसकी टेस्टिंग का फेज शुरू हुआ यहाँ पर हाई टेंपरेचर, हाइड्रोकोलिक प्रेशर, वेपन सिस्टम समेथ सभी ट्रायल जो है वो इसने पास कर लिए थे, सभी ट्रायल सपल रहे थे तो था मॉडल 2015 में फिर मैदान में उत्रा अब जब मैदान में उत्रा तो उसके बाद 2016 में बेसिक परफोर्मेंस टेस्ट आउट स्ट्रेशन ट्रायल पूरे किये गए यानि कि करके ट्रायल पूरे हुए 2016 में दो मेहने तक वेपन सिस्टम का ट्रायल हुआ जिसके बाद लाइसेंस मिला और फिर 2017 में जब रक्षा मंत्री राजनात माफ कीजेगा उस वक्त अरुण जेटली 2017 में रक्षा मंत्री थे उन्होंने इसके प्रोडक्शन की शुरुवात की थी यानि कि सभी पड़ावों से गुजरने के बाद थीरे थीरे इसका प्रोडक्शन शुरू हुआ और आज की तारीक इतिहास बनते हुए नजर आ रही है जब लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर भारतिय वाईसेना और इंडिन मिलिटरी में शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं तो देश को पहला स्वदेशी लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर मिल गया है खास बात यह है कि भारतिय वाईसेना के पहले स्वदेशी अटैक हेलिकॉप्टर LCH को सीमा के करीब जोदपूर में तैनाथ किया गया जोएगा सुमर को यानि कि आज रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग की मौझूदगी में लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर को वाईसेना में ओचारी ग्रूप से शामिल कर लिया गया है और इसको नाम दिया गया है प्रचंड यानि कि LCH के प्रचंड प्रहार से प्रचंड प्रचंड वार से दुश्मन पानी भी नहीं मांग पाएगा इस तरह किस्ति बनती हुई नजर आएगी इस मौगे पर रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग ने क्या कहा वो तस्वीरे भी हम आपको एक एक करके दिखा रहे हैं प्रचंड पर आप उन तस्वीरों के भी देख सकते हैं और इसके खासियत पर भी नजर डाल सकते हैं वो तस्वीरे वहां पर पूजा भी की गई थी और इस दौरान जिस तरह से LCH वाइसेना में शामिल हुआ है तो इसे एक बड़ी सौगात से कम नहीं माना जाएगा रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग ने इस मौके पर कहा कि LCH दुष्मनों को चकमा देते हुए विबिन परकार के गोला बारूत को कैरी करने और सिगरता से इथा स्थान पर पहुँचने में सक्षम है ये LCH विबिन इलाकों में हमारी आम्ड फोर्स की जरुरतों को पूरा करने के लिए पूरी तरह से खरा उतरता है ऐसे में LCH हमारी सेना और एरफोर्स दोनों के लिए एक आदर्श मंच है उन्होंने कहा कि LCH का डिजाइन और डेफलमेंट आदुनी की दुष्वेदर की जरुरतों के अनुरूप किया गया है अपने विकास के चरण में अने परकार के टेस्टिंग में इसने तमाम चुनोतियों से ने पटने में अपनी योगता दिखाई है साथ ही साल 1999 में कारगलियूद जिसका जिक्र में लगातार कर रहा था उसका जिक्र करते हुए भी राजनात सिंग नजर आये और खास बात उन्हों ने ये कही कि जो भारतिय वायुसेना है वो स्वदेशी पर भरोसा करती है और जिस तरह से स्वदेशी सब्द को तवज्जो रक्षाशेत्र में खासतोर पर साथी साथ दूसरे शित्रों में भी दी जा रही है लेकिन रक्षाशेत्र ने जिस तरह से हाल ही में नेवी ने आइनस विक्रांथ को बेडे में शामिल किया था वो भारत की आत्मिर्भरता की जलक को दिखाता है भारत वो भारत जिसने एक नारा दिया है made in India, made for world यानि कि भारत में बनाया जाएगा पूरी दुनिया के लिए बनाया जाएगा जो नारा भारत की ओर से लगातार दिया जाता है उस नारे पर अब भारत खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है सक्षम भारत, स्रेश्ट भारत का जो सपना भारत का हर आम नागरिक देखता है जिसका जिक्र अक्सर प्रधान मंसरी नरेंदर मोदी के भाषणों में देखने को मिलता है 2047 तक भारत को विक्सित देशों के लिस्ट में शामिल करने का जो सपना प्रधान मंसरी नरेंदर मोदी समेट तमाम भारतियों ने देखा है उस सपने को साकार करने की दिसा में रक्षव शेत्र में लगातार काम हो रहे हैं दूसरे शेत्रों में वो तेजी कब देखने को मिलेगी ये भी देखने वाली बात होगी तो LCH भारतिय वाय सेना और इंडियन मिलिटरी के बेड़े में शामिल हो गया है यकीन मानिए ये सिर्फ ट्रेलर भर है क्योंकि पिक्चर अभी पूरी बाकी है ये स्वदेशी उडान की महज वे एक तस्वीर है ऐसी तस्वीरें अभी और भी आनी बाकी है इंडियन नेवी, इंडियन आर्मी, इंडियन एरफोर्ट्स, रक्षा के शेत्र में स्वदेशी की धमक गुंस्ती हुई नजर आएगी वो जमाना बीतता हुआ नजर आएगा जब भारत को हतियार खरीदने के लिए रूस और अमेरिका जैसे देशों पर निर्भर रहना पड़ता था वो जमाना गुजर गया जब भारत को अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए विदेशों पर निर्भर रहना पड़ता था हाँ अभी पूरी तरह से वो जमाना नहीं गुजरा है और वो जमाना गुजरता हुआ नजर जरूर आएगा क्योंकि अब भारत आत्म निर्वर भारत पर जोड़ दे रहा है भारत में जिस तरह से हर छोटी से छोटी चीज से लेकर के बड़ी से पड़ी चीज बनाने के लिए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी लगातार प्रेरिणा दे रहे हैं क्योंकि उम्मीद पर दुनिया कायम है और भारत भी इस उम्मीद के साथ में लगातार आगे बढ़ रहा है कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब भारत में बने हवाई जहाज लड़ाकु विमान दूसरे देश खरीते हुए नजर आएंगे अभी भी कई देश भारत से हत्यार खर करेंगे तब आत्म निरभरत का सबना सही माइनों में साकार हो सकेगा क्योंकि अभी तो शुरुवात भर है और अभी इस शुरुवात को बड़े पैमाने तक पहुंचाना बहुत जरूरी है बड़े-बड़े आयामों को छुना बहुत जरूरी है उमीद करेंगे कि जो आत आत्म निरभरता के मामले में भारत दुनिया के तमाम देशों से आगे खड़ा नजर आएगा और दुनिया के तमाम देश अपनी जरूरतों के लिए भारत निरभर होते होई नजर आएंगे हालांकि इस दिशा में अभी भी बहुत काम करने की जरूरत है और सिर्फ बात रक्षा शेत्र की ही नहीं दूसरे तमाम शेत्र हो चाहे बात उत्पादन की हो चाहे फसलों के उत्पादन से लेकर के इस्किल डफलमेंट की बात हो उन शेत्रों पर काम करना बहुत जरूरी है सरकार की और से तमाम योजनाएं भी चलाई जा रही है जरूरत आम नागरिकों को भी समझने की है अब देखना दिल्चस्प होगा कि जो रोड मैप मोधिस सरकार लेकर के चल रही है जो रोड मैप 2047 तक पहुँचने के लिए बनाया गया है अवेक्सित देशों की शेड़ी में पहुँचने के लिए बनाया गया है उस रोड मैप पर खरा उतरने के लिए और कितने पड़ावों से हो करके गुजरना पड़ेगा उम्मेद तो यही करेंगे कि जो सपना भारत ने देखा है उस सपने को जल से जल भारत पूरा करता हुआ भी नज़र आएगा और ये सही माइनों में पूरे देश की जीत होगी हिंदुस्तान की जीत होगी और हिंदुस्तान की ताकत इसी तरह से बढ़ती हुई नज़र आएगी इस स्पेशल पेशकिस में फिरहाल कले इतना ही देश दुनिया की तमाम एहम खबरों के लिए बने रहे एबी स्टार नियूस के साथ क्योंकि यहां पर खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता